E-gaming के बाजार में भारत का चमकता सितारा कॉबेक्स, सोया मिल्क के कारोबार की ट्रेनिंग और बिजनेस प्लान और ऑटिज्म जैसे डिसऑर्डर में पेरेंट्स के लिए मॉम्स बिलीफ के सॉल्यूशंस। इस सब के साथ मैं हर्षदा सावंत आपके लेकर आई हूं स्टार्टअप की दुनिया का आपका पसंदीदा शो आवाज Entrepreneur. ई स्पोर्ट्स यानी गेमिंग, इसका खुमार देश भर में छाया हुआ है। यह सिर्फ एंटरटेनमेंट या टाइम पास नहीं, बल्कि यहाँ करियर और बिजनेस के ढेरों मौके बन गए हैं। ई स्पोर्ट्स या ई गेमिंग इंडस्ट्री फिलहाल डेढ़ बिलियन डॉलर की है और ग्लोबल रैंकिंग में भारत सत्रहवें स्थान पर है, आठ सौ मिलियन डॉलर के मार्केट के साथ। देश की गिनी चुनी कंपनियां हैं जिन्होंने ग्लोबल मैप पर अपना परचम लहराया है। इन्हीं में से एक है कॉबेक्स, जो ई स्पोर्ट्स इकोसिस्टम बनाने की कोशिश में लगा है। इस बिलियन डॉलर सेक्टर में भारतीय टैलेंट को बढ़ावा देते हुए कंपनी कैसे अपनी ग्रोथ प्लान कर रही है, जानते हैं हमारी कवर स्टोरी में।
ये है देश की one of the leading e sports teams. ये ऑफिस आकर सिर्फ गेम खेलते हैं, जिसके लिए इन्हें सैलरी भी मिलती है। इतना ही नहीं, ये टीम ई स्पोर्ट्स टूर्नामेंट्स खेलने के लिए दुनिया भर में घूमती है। लेकिन फिलहाल ये टीम्स इंडियन क्रिकेट या हॉकी टीम्स की तरह ज्यादा पॉपुलर नहीं है, क्योंकि ई स्पोर्ट्स भारत में काफी छोटे स्तर पर है। लेकिन ग्लोबल मैप पर इस इंडस्ट्री की ग्रोथ काफी तेज है। दो हज़ार तेईस तक ई स्पोर्ट्स का मार्केट साइज ग्यारह हज़ार नौ सौ करोड़ तक होने का अनुमान है। जिस तेजी से इसका दायरा बढ़ रहा है, मार्केट भी बढ़ रहा है और इसमें बिजनेस के मौके और गेमिंग टैलेंट को तराशने का काम कर रहे हैं भारतीय स्टार्टअप्स। होराइजन कंपनी की सिग्निफाई टीम आजकल जुटी है कोबेक्स मास्टर्स की तैयारी में। दरअसल Cobex Masters multi title international e sports tournament है, जो भारतीय गेमिंग स्टार्टअप कोबेक्स ने आयोजित किया है। सिग्निफाई की दो टीम्स, दस शहरों से चुनी दो टॉप टीम्स और दो इंटरनेशनल टीम्स, ऐसी कुल छह टीम्स कोबेक्स मास्टर के फाइनल में लड़ेंगी। पांच से सात अप्रैल के बीच होने वाले इस टूर्नामेंट में डोटा टू और काउंटर स्ट्राइक गेम्स खेले जाएंगे और इस मुकाबले का प्राइज मनी है एक करोड़ चालीस लाख रुपए।
इस वक्त कोबेक्स मास्टर ये साल का नेस्को में ऑर्गेनाइज़ किया जा रहा है। नेस्को आप जैसा अगर आपने वेन्यू देखा होगा तो एक बेसिकली प्लेन हैंगर है, उसमें हम पूरा वेन्यू क्रिएट कर रहे हैं एज सच। अंदर वहाँ लोगों को बैठने की सुविधा होगी, बड़े स्क्रीन्स लगे होंगे, इस किस्म की वो फैसिलिटी रहेगी जहाँ भले वो स्केल पे जो हम चाहते हैं वो तो नहीं कर पाएंगे, बट एक अच्छे लेवल पे उनको एक प्रदर्शन दे पाएंगे, एक एंटरटेनमेंट फोकस दे पाएंगे।
कोबेक्स मास्टर का ये दूसरा फेज है। पहली फेज लोकल टूर्नामेंट था। इसमें देश के टॉप टेन शहरों से गेमिंग टीम्स ने हिस्सा लिया। कोबेक्स गेमिंग देश का लीडिंग ई स्पोर्ट्स ब्रांड है, जो ना सिर्फ international e sports tournament organise करता है बल्कि गेमिंग टैलेंट को भी बढ़ावा दे रहा है। इसके पीछे कहीं ना कहीं फाउंडर राजदीप गुप्ता का गेमिंग के प्रति लगाव रहा है। अपनी टेक कंपनी रूट मोबाइल चला रहे राजदीप अपने गेमिंग के पैशन को पूरा कर रहे हैं कोबेक्स के जरिए।
I think Route Mobile मैंने लगभग पंद्रह साल पहले शुरुआत की थी और ड्यूरिंग my college time में भी I used to be a gamer and उस वक्त मुझे हमेशा लगता था कि इंडिया में I think e sport एक ऐसी चीज़ है जो डेवलप नहीं हुई है और उस तरफ जो रिसोर्सेज थे, इंटरनेट कनेक्टिविटी या resources in terms of P Cs also उतना पावरफुल नहीं था उस वक्त। तो फिर पंद्रह साल हमने ऑलरेडी एक टेक्नोलॉजी कंपनी बिल्ड की और पंद्रह साल का मुझे रियलाइज़ हुआ कि I think बहुत कुछ स्टैब्लिश हो चुका है, why can't I start my new venture और that could be in e sports. और I think वो देखते हुए मैंने सोचा कि I think India में अभी भी ई स्पोर्ट्स बहुत ही छोटे लेवल पे है और इसको अगर हम बिल्ड करें या ग्रो करें और एक स्टार्टअप चालू करें।
गेमिंग प्रोडक्शन और टैलेंट, इन दो वर्टिकल्स में कंपनी काम कर रही है। कंपनी ने दो प्रोफेशनल गेमर्स की टीम को तैयार किया है और गेमर्स को प्लेटफॉर्म देने का काम कर रहा है कोबेक्स मास्टर टूर्नामेंट, जिससे गेमर्स कम्युनिटी बनाने पर कंपनी फोकस कर रही है।
कोबेक्स हमारा पूरा इंटेंशन है कि let's build a community. Community buildup भी एक बहुत ज़रूरी है because आप ई स्पोर्ट्स को तभी बिल्ड कर सकते हो अगर आपका फ़ैन फॉलोइंग होगा। So creating fan is also a part of Cobex. अगर हमने I think we are the only company who gone to the ground level, we went to all the ten cities across India जहाँ पे हमने सारे न्यू अलग अलग टीम्स को आइडेंटिफाई किया, उनका एक अलग से टूर्नामेंट किया। So we identify almost hundred players, you know, so we try to created local heroes. और I think वो उस प्लेटफॉर्म के बाद लोगों को ऐसा लगा कि आप ई स्पोर्ट्स में एक करियर बना सकते हो and I think that's I am actually very happy that I achieve something out of.
Cobex की तर्ज पर गेमिंग कंपनी खड़ी करने के लिए एंटरप्रेन्योर्स को गेमर्स को तैयार करना, उनके लिए गेमिंग इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना, टूर्नामेंट के सारे खर्च, इवेंट ऑर्गेनाइजेशन पर निवेश करना होगा। टूर्नामेंट का कंटेंट क्रिएट करना और मार्केटिंग एंड एडवर्टाइजिंग जैसे फ्रंट्स पर भी ध्यान देना जरूरी है।
दोनों साइड में I think the major revenue is sponsorship है और sponsorship is the only model. Then the content, sponsorship से एक पार्ट होता है जहाँ पे होता है, but I think creating a great content जो आप डिस्ट्रीब्यूट करते हो डिफरेंट चैनल्स को, because world wide it's a very big market. अगर फॉरेन की टीम यहाँ की खेल रही है और हमारे टीम के साथ खेल रही है तो that content also get sold outside. So I think you can make a multiple revenue model out of this. The content है, डिजिटल राइट है, if the I think it is covered on different uh, Media like say Star Sports हो गया या किसी स्पोर्ट्स चैनल पे कवर होता है तो there is a deal on that. आप कंटेंट किसी दूसरी कंट्री को बेचते हो तो वो एक डील होता है आपका, स्पॉन्सरशिप आपका अलग ऑप्शन है। सो ओवरऑल आप देखो तो content plus sponsorship is a major revenue model for this.
Founder Rajdeep Gupta ने अपनी टेक कंपनी से दस मिलियन डॉलर की लागत कोबिक्स बनाने में लगाई। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी धौंस जमाने के लिए और दो फायर फाइटिंग टीम्स बनाने का अब कंपनी का लक्ष्य है। साथ ही कोबिक्स मास्टर्स जैसे दो से तीन टूर्नामेंट्स का आयोजन हर साल करने के प्लान्स भी कंपनी बना रही है। ई स्पोर्ट्स में उभरते मौके देखते हुए यहाँ अर्ली स्टेज में पैसे लगाने के लिए निवेशक भी आश्वस्त है।
I think investor के लिए एक राइट टाइम इसलिए है कि because they can buy higher stake at lower price at this stage, because अगर उनको if we able to build this company after and after two years might be my valuation much be much higher. So investor इस तरह से सोच रहा है कि अर्ली स्टेज पे मैं कंपनियों में क्यों इन्वेस्ट ना करूँ, कि अगर कोई कंपनी जहाँ पे आज उसकी वैल्यूएशन समझो कि पचास करोड़ है तो और वो अगर थर्टी परसेंट स्टेक लेना चाहता है तो उसको कम पे करना पड़ेगा। अगर इसी यही कंपनी आगे जाके दो सौ करोड़ की हो जाती है तो उसको थर्टी परसेंट हायर कॉस्ट मिलता है। So investor always play with their own risk and I think जितने भी इन्वेस्टर हमें मिले हैं तो they understand the business model very well और उनको ऐसा लगता है कि we are the right people to start early investment.
Gaming के बढ़ते दायरे में नई नई कंपनियां ई स्पोर्ट्स में बिजनेस के मौके तलाश रही है। फिर भी भारत में काफी नेसेंट मार्केट है। कोबिक्स के अलावा नॉडविन गेमिंग, नजारा टेक्नोलॉजीज और जेट सिंथेसिस जैसे स्टार्टअप्स ने इंडियन ई स्पोर्ट्स में नाम कमाया है और इस स्पेस का बढ़ता दायरा देखते हुए यहाँ नए लोगों के लिए ढेरों अपॉर्चुनिटीज बन रही है। कल्पिता पारकर, मुंबई।
चलिए इसी के साथ लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, लेकिन आगे देखिए मॉम्स बिलीफ की स्टार्टअप जर्नी, जिसके इनोवेटिव मॉडल्स की तारीफ खुद यूनाइटेड नेशंस ने की है। Welcome back, आप देख रहे हैं भारतीय स्टार्टअप जगत का पहला हिंदी शो आवाज Entrepreneur. अब बात करते हैं एक ऐसे स्टार्टअप की जिसकी सराहना दुनिया भर में हो रही है, मॉम्स बिलीफ। गुड़गांव का ये स्टार्टअप ऑटिज्म, ए डी एच डी और डाउन सिंड्रोम जैसे डिसऑर्डर से जूझ रहे बच्चों की परवरिश में पेरेंट्स की मदद करता है। रूटीन से अलग बच्चों की स्पेशल नीड्स के लिए खास टीचिंग टूल्स और ट्रेनिंग मुहैया कराने का जिम्मा संभाला है कंपनी के फाउंडर नितिन ब्लिंदिश ने।
आपको जानकर हैरानी होगी कि भारत में लगभग सवा पांच करोड़ बच्चों में autism spectrum disorder, A D H D या डाउन सिंड्रोम जैसे विकास संबंधी विकार के लक्षण पाए जाते हैं।
इस डिसऑर्डर का निदान, इसका इलाज और इनसे पीड़ित बच्चों की परवरिश के लिए लगने वाली जरूरी टीचिंग टूल्स और ट्रेनिंग, इस सभी के लिए भारत में कोई भी भरोसेमंद ऑप्शन मौजूद ही नहीं था। और इसी गैप को भरने के उद्देश्य से नितिन ब्लिंदिश ने शुरू किया मॉम्स बिलीव।
बच्चे को अंदर थेरेपी सेंटर के ले जाया जाता था, थेरेपी करके वापस दिया जाता था, तो पेरेंट को पता ही नहीं होता था कि थेरेपी में क्या हुआ, घर जाके क्या करना है। और और एक मदर के पास स्पेशली सिर्फ एक ही ऑप्शन रहती थी, या तो वो गूगल करती थी या अपने पुरानी वर्कशॉप सी डी देखती थी। बट बट कुछ समय बाद पेरेंट को ये रियलाइज़ होता था कि थेरेपी के अलावा वो कुछ नहीं कर सकते हैं। अगर सोमवार को किया है तो वो बुधवार की वेट करते थे, बुधवार के बाद फ्राइडे की वेट करते थे, लेकिन लेकिन आ, ऐसी कोई चीज़ नहीं थी जो घर पे कर पाए। हमने सोचा क्यों ना पेरेंट को इन्वॉल्व करें। हमने उनको थेरेपी सेंटर में बुलाया, आ, उन मदर को हमने कुछ चीज़ें सिखाई कि वो बच्चे के साथ जो कर सकते हैं, because ये सारी स्किल बेस होती हैं। आ, जो इतनी अच्छी बात हमने देखी कि जो हम दो घंटे में करते हैं वो मदर घर जाके छः छः घंटे बच्चे के साथ कराना शुरू किया।
दरअसल ऑटिज्म काफी कॉम्प्लेक्स न्यूरो बिहेवियरल कंडीशन होती है, जिसमें इंटरैक्शन, डेवलपमेंट, लैंग्वेज और कम्युनिकेशन स्किल्स गड़बड़ा जाते हैं। इसे दो से नौ साल की उम्र की बच्चों में पाया जाता है। ये बच्चे सोशल एक्टिविटीज में काफी पीछे रह जाते हैं। इनकी देखभाल के लिए खास स्किल्स की जरूरत होती है, लेकिन अब तक बच्चों को ऑटिस्टिक सेंटर में डॉक्टर्स या स्किल्ड लोगों से खास सेशन के जरिए ही सिखाया जा रहा था।
तो फाइव काउंट्स तक वेट करो। Hold your hands and wait. One, two, three, four and five.
Nitin ने सीखने के तरीके में ही बदलाव लाने की सोची। ऑटिस्टिक बच्चों में जहां हफ्ते में तीन बार सेंटर में सिखाया जाता है, वहीं नितिन ने पेरेंट्स के लिए ऐसा प्रोग्राम डिजाइन किया जिससे पेरेंट्स रोजाना बच्चों को ट्रेन कर सकते हैं। पच्चीस पेरेंट्स किड्स पर रिसर्च के बाद कंपनी ने पेरेंट सपोर्ट प्रोग्राम बनाया, जिससे पेरेंट्स अपने बच्चों को खुद संभालने के लिए सक्षम हो रहे हैं।
बच्चा ऑटिस्टिक है, बच्चे को लर्निंग डिसेबिलिटी है, ए डी एच डी है, उसकी एलिमेंट के हिसाब से हम जो रिसोर्सेज, टूल्स उनको और आई ई पी जो हम कहते हैं इंडिविजुअलाइज्ड एजुकेशन प्लान बना के देते हैं हर बच्चे के लिए टेलर मेड, वो कितना इफेक्टिव है। वो इफेक्टिव हम तभी देख सकते हैं because आप समझिए ये लॉन्ग टर्म चीज़ें होती हैं। ये तीन महीने छः महीने के बाद आपको कुछ असर पता लगना शुरू होता है। एंड इसलिए हमको ढाई साल रिसर्च करने में पता लगा। अ, अ, अगर मैं कहूँ कि अभी भी हम रिसर्च कर रहे हैं, हाँ अभी भी हमको और पता करना है कि कितना बच्चा इम्प्रूव हो सकता है, येस, बट कहीं ना कहीं से हमको ये शुरू करना था और हमने वो तीन साल पहले शुरू किया।
ऑक्यूपेशनल स्पीच चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट की ग्यारह मेंबर्स की टीम के साथ कंपनी की शुरुआत हुई, लेकिन आज इसका दायरा दो सौ लोगों की टीम बनने तक बढ़ चुका है। कंपनी ने बनाए पेरेंट सपोर्ट प्रोग्राम को काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, क्योंकि इस प्रोग्राम का फायदा ज्यादा से ज्यादा लोगों को मिल सके, इसलिए कंपनी की स्ट्रैटेजी काम कर गई है।
फरवरी लास्ट ईयर हमने अपना एक्चुअल uh, कंपनी का ऑपरेशन शुरू किया एंड मेरे को बताते हुए बड़ी खुशी हो रही है कि आज की डेट में हमारे पास साढ़े तेरह सौ से ज़्यादा बच्चे और फैमिलीज़ हैं इस प्रोग्राम में। uh, हमारे पास uh, बहुत सारे स्कूल्स हैं जिनके साथ हम मिलके काम कर रहे हैं, हम उनको इंक्लूसिव स्कूल बना रहे हैं और हमारे पास बहुत सारे थेरेपी सेंटर और हॉस्पिटल्स हैं एंड वो हॉस्पिटल uh, uh, कुछ उनमें से इंडिया के प्रीमियर हॉस्पिटल्स भी हैं जिनके साथ हम मिलके काम कर रहे हैं।
Ten counts के बाद मैं लेटूंगी।
कंपनी होम, स्कूल और सेंटर इन तीनों माध्यम पर अपना पेरेंट सपोर्ट प्रोग्राम बेचती है और देश के कोने-कोने से इस programme का फायदा ग्राहक उठा रहे हैं।
Six here. Thirteen, fourteen, seventeen. Give it to me. Thank you.
हमारे तीन सेगमेंट हैं, एक घर, एक स्कूल और एक एक सेंटर्स, जो आपने थेरेपी सेंटर अभी बोला। मैं अगर घर की बात करूं, आ, मैं आ, बड़े बड़े प्राउडली, बड़े खुशी से ये बता सकता हूं कि हमारा एक सौ साठ सिटीज़ में हमारा बैग जाता है मॉम्स बिलीफ का। आ, हमने साढ़े तेरह सौ फैमिलीज हमारा बैग अंडमान एंड निकोबार जैसी जगह, दांतेवाड़ा, जम्मू कश्मीर, गुवाहाटी, आप किसी भी रिमोट एरिया की बात करें ये बैग उधर जाता है। तो सोचिए पेरेंट को कहाँ कहाँ ज़रूरत होगी। तो ये हमारे होम का पार्ट है। स्कूल्स, हमारे स्कूल अभी गुड़गांव, दिल्ली एन सी आर में हैं और हम हम मुंबई और बैंगलोर में स्कूलों के आ, हम बात कर रहे हैं ताकि उन्हें अपना सपोर्ट दे पाएँ। सेंटर अभी हमारे आठ सेंटर हैं एंड हमारा एंड एंड ये हमारे साथी सेंटर हैं जिसके साथ मिलके हम घर और सेंटर और स्कूल सारे सहायता पहुंचा सकते हैं माता पिता को। और हमारा प्लान है दैट हमारे इस साल के एंड तक डेढ़ सौ सेंटर हों ताकि हम कोने कोनों में ये सहायता पहुंचा सकें, सिर्फ सेंटर वाली नहीं बट उनके थ्रू घर के लिए भी हम कुछ प्रोग्राम बना के उनको दे पाएँ।
कंपनी ने अब तक एक मिलियन डॉलर का फंड निवेश किया है और आगे भी कंपनी को फंड्स की जरूरत होगी। इस प्रोजेक्ट की समझ हो ऐसे निवेशकों से कंपनी फंड जुटाती है। अगले दो से तीन साल में मिडिल ईस्ट, सिंगापुर और डेवलपिंग कंट्रीज के मार्केट में पहुंच बनाने का लक्ष्य है। साथ ही इसके लिए डेढ़ सौ सेंटर्स खोलने की योजना कंपनी बना रही है। कंपनी जिस रफ्तार से बिजनेस बढ़ा रही है उस हिसाब से विस्तार की योजना हकीकत बनाना मुमकिन लग रहा है। लेकिन प्रॉफिट, पैसा, नाम, इज्जत, शोहरत कमाने से कई ज्यादा जरूरतमंदों तक इस प्रोग्राम की पहुंच बढ़ाने का पैशन फाउंडर नीतीश की आंखों में चमकता है।
मैं मैं फाइनेंस बैकग्राउंड से हूँ, तो I can say quarter on quarter अगर मैं बात करूँ तो we are growing almost twice. हम दो दो गुना अपनी स्पीड से, ग्रोथ रेट से बढ़ रहे हैं। लास्ट क्वार्टर में हमारा एक सौ पच्चीस परसेंट ग्रोथ रेट था एंड uh, अगर हम मेहनत से और क्लिनिशियन से और पेरेंट्स को हेल्प करते रहे, ग्रोथ रेट अपने आप आएगा, रेवेन्यू अपने आप आएगा। हमारा मेन ऑब्जेक्टिव है कि हम उस पेरेंट को और उस बच्चे को कुछ लेवल का सपोर्ट दे पाए, because believe me, आज की डेट में उन पेरेंट्स के पास जो सपोर्ट है वो एक थेरेपी सेंटर तक है, बट जब वो घर पे उनकी लाइफ जो नॉर्मल जीते हैं, अगर हम वहाँ कुछ चेंज कर पाए, ग्रोथ, रेवेन्यू, फंडिंग ये सारी सेकेंडरी बन जाएंगे एंड ये अपने आप आता रहेगा। हमको हमारा क्वालिटी क्लिनिकल काम और पेरेंट का सपोर्ट, ये दो चीज़ें कंटिन्यू रखनी है।
ऑटिस्टिक बच्चों के लिए इस तरह का होम प्रोग्राम बनाने वाला भारत पहला देश है। अब तक यू एस, यू के और ऑस्ट्रेलिया में ऑटिज्म पर तगड़ा रिसर्च चल रहा है, लेकिन अब तक पेरेंट्स के सहभाग से इससे लड़ने के लिए मॉम्स बिलीव जैसा सॉल्यूशन किसी ने नहीं बनाया है।
यहाँ लेंगे एक छोटा ब्रेक, लेकिन आगे देखिए छोटे कारोबार से बड़ा मुनाफा कमाने का कारगर आइडिया। Welcome back, आप देख रहे हैं आवाज Entrepreneur और शो के इस हिस्से में आपके लिए खास छोटे स्तर पर बिजनेस शुरू करने के आइडियाज की बारी है। आज हम देखेंगे सोया मिल्क प्लांट लगाने के लिए कहां से आप ले ट्रेनिंग और कैसे जुटाएं funds।
National small industries corporation ने साल दो हज़ार अठारह उन्नीस के इंक्यूबेशन प्रोग्राम में सोया मिल्क मेकिंग को शामिल किया है। इस प्रोग्राम में सोया मिल्क मेकिंग के साथ साथ इसका बिजनेस शुरू करने और मार्केटिंग की ट्रेनिंग दी जाएगी। इतना ही नहीं, प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम के तहत नब्बे प्रतिशत तक लोन इस कारोबार के लिए मिल रहा है। यानी अगर आपके पास कारोबार शुरू करने के लिए सिर्फ एक लाख रुपए है तो आप सोया मिल्क मेकिंग यूनिट का श्री गणेशा कर सकते हैं। एन एस आई सी की प्रोजेक्ट रिपोर्ट में सोया मिल्क मेकिंग यूनिट की कुल कॉस्ट ग्यारह लाख रुपए दी है। इस प्रोजेक्ट रिपोर्ट के आधार पर बैंक से मुद्रा लोन लिया जा सकता है। बैंक आपको अस्सी फीसदी लोन दे रहा है और आपको लगभग डेढ़ लाख रुपए का इंतजाम करना होगा। देश के अलग अलग हिस्सों में नेशनल स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉर्पोरेशन ने टेक्निकल सर्विस सेंटर शुरू किए हैं। इन सेंटर्स में कई तरह के बिजनेसेस के साथ साथ जॉब ओरिएंटेड कोर्स की ट्रेनिंग दी जाती है। इसमें आपको सोया मिल्क मेकिंग की पूरी ट्रेनिंग मिलेगी। साथ ही एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत बिजनेस शुरू करने से लेकर बिजनेस मैनेजमेंट, मार्केटिंग, इसकी भी ट्रेनिंग मिलेगी।
एन एस आई सी की रिपोर्ट के मुताबिक सोया मिल्क की छोटी यूनिट लगाने के लिए सौ वर्ग मीटर की जगह लगेगी। इसमें कवर्ड एरिया सिर्फ पचहत्तर वर्ग मीटर लगता है। इसे किराए पर लिया जा सकता है। आपको मशीनरी इक्विपमेंट के तौर पर एक ग्राइंडर या cooker, boiler, mechanical filter press, tofu box, soaking tank की जरूरत होगी। अब जानते हैं इसका प्रोडक्शन प्रोसेस। सोयाबीन से तीन गुना अधिक नॉर्मल पानी में सोयाबीन सीड को चार से छह घंटे तक एक गर्म तापमान में डब्बे में भिगोना होगा। इसके बाद आठ से बारह घंटे तक ठंडे तापमान में रखना होगा। फिर भिगे हुए सोयाबीन को एक ग्राइंडर और कुकिंग मशीन में रखें और उसे एक सौ बीस डिग्री तापमान में दस मिनट तक रखें। इसके बाद आप आउटलेट वॉल को खोलकर दूध को अपने हिसाब से पैक कर सकते हैं। इस पूरे सेटअप से आप एक लाख पचहत्तर हजार लीटर सोया मिल्क बना सकते हैं, जो तीस रुपए प्रति लीटर से बिकता है, जिससे पचास लाख तक की कमाई होगी। यानी सारे खर्च निकालकर आप सोया मिल्क बनाने के कारोबार से मोटा मुनाफा कमा सकते हैं।
इसी के साथ आवाज Entrepreneur में इस हफ्ते इतना ही। आपको हमारा शो कैसा लगा ये हमें ज़रूर बताएं। आप अपना फीडबैक पोस्ट कर सकते हैं आवाज़ Entrepreneur के फेसबुक पेज पर और साथ ही मुझसे संपर्क में रहिए ट्विटर के जरिए। मेरा हैंडल है एट ए ई हर्षदा। अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी कुछ और इंटरेस्टिंग आइडियाज के साथ। नमस्कार एंड टेक केयर।